नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुरभि गुप्ता। आज हम बात करने वाले हैं Special Education, integrated education और inclusive education में बेसिकली क्या डिफरेंस है। हम दो पर्सपेक्टिव से बात करेंगे। पहला है सेटअप क्या रहता है, जिसमें हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे। दूसरी हम बात करेंगे एजुकेशन की, जिसमें हम करिकुलम के बारे में इन बच्चों के लिए, डिसेबल डिसेबल बच्चों के लिए या स्पेशल बच्चों के लिए किस तरीके की चीज़ें हम हमें देखने को मिलती हैं। देखिए, ये क्या है, एजुकेशन का एक अपग्रेडेड वर्जन है, ठीक है। पहले क्या एजुकेशन की सिर्फ बात करते हैं, पहले सेग्रीगेटेड आया जिसमें हम स्पेशल स्कूल्स के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद इंटीग्रेटेड और उसके बाद इंक्लूसिव। सेग्रीगेशन से पहले आप जानते हैं एजुकेशन सेग्रीगेशन से ही शुरू हुई है स्पेशल बच्चों की। उससे पहले आप जानते हैं कि इसको, इन बच्चों को आइडेंटिफाई नहीं किया गया था, किस तरीके से ट्रीट किया जाता था। आप जानते हैं कि पहले इनको मार दिया जाता था, इनको श्राप समझा जाता था। जो राजा महाराजा थे इनको अपने जासूस की तरह यूज़ करते थे, क्योंकि ये निर्बल हुआ करते थे, इसलिए कोई इन पे शक ना करे। जब आइडेंटिफाई किया गया उस एजुकेशन के पर्सपेक्टिव से, तब सेग्रीगेटेड एजुकेशन इनके सामने आई। हम सेटअप की बात करेंगे पहले, उसके बाद एजुकेशन की बात करेंगे। स्पेशल स्कूल्स आते हैं सेग्रीगेशन में जब हम बात करते हैं। सेटअप क्या रहता है कि एक कैंपस आपने बना दिया, आपने एक स्कूल बना दिया जिसमें सारे ही स्पेशल बच्चे या कहें कि डिसेबल बच्चे, हर डिसेबिलिटी के बच्चे एक साथ वहाँ पे पढ़ रहे हैं। तो क्या है कि ये तो इसका सेटअप हो गया कि एक स्कूल अलग से बना दिया गया। अच्छा, इसमें पीछे आ, क्या कॉन्सेप्ट था, कॉन्सेप्ट डेवलप कैसे हुआ इसका? लोगों को लगा कि ये जो बच्चे हैं, स्पेशल बच्चे हैं, वो जनरल बच्चों से थोड़े से डिफ़र हैं, बिल्कुल अलग हैं। तो इनको क्या है कि इनका जो करिकुलम है वो भी अलग से बनाया गया था, इनको अलग से पढ़ा जाना चाहिए। इनको क्या किया गया, इनको एड्स प्रोवाइड की गई, डिसेबिलिटी से रिलेटेड जो भी एड्स थी इनका लिए अलग से करिकुलम बनाया गया। अच्छा, उस समय जो कॉन्सेप्ट जब ये बना था Special Education का, स्पेशल स्कूल्स ओपन करने का, तब इनको मेन स्ट्रीम से रिलेट करने का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं था। इनका लोगों का क्या मानना था, क्यों ये चीज़ें सामने आई कि ये बच्चे जनरल बच्चों से अलग हैं, ये हम लोगों से अलग हैं, तो इनकी अलग दुनिया होनी चाहिए, इनका अलग एजुकेशन सिस्टम होना चाहिए, इनको अलग तरीके से पढ़ाया जाना चाहिए। तो उस समय क्या था, एजुकेशन की बात करें तो इनको जो इनकी ए डी एल थी, जो एक्टिविटी ऑफ डेली लिविंग थी, उनको सिखाना था, इनको एड्स प्रोवाइड कराना, इनके लिए स्पेशल एजुकेटर को होना, सर्विस प्रोवाइड कराना, और बेसिक बेसिक जो चीज़ें होती हैं एक लाइफ को सर्वाइव, एक जीवन को जीवन को चलाने के लिए, वो इनको समझाना, ठीक है। अगर भारत की बात करते हैं, अगर आप बात करें भौगोलिक रूप से, तो क्या था कि पहले हमारा जो भारत था वो तीन रेजिडेंसी में डिवाइडेड था, ठीक है। पहला था कलकत्ता, दूसरा मुंबई जिसको हम बम्बई कहते थे पहले, और उसके बाद था मद्रास, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्पेशल स्कूल जो खुला था भारत की जब हम बात करते हैं, तो Bombay Institute for Deaf and Mute, जो स्पेशल बच्चों के लिए सबसे पहला स्कूल भारत में खुला था, जो कि मुंबई में था। उसके बाद कलकत्ता में डेफ एंड डम स्कूल करके स्टेबलाइज किया गया। उसके बाद तमिलनाडु में एटीन नाइन्टी सेवन में इसको थर्ड जो स्कूल हमारे स्पेशल बना था उसको स्टेबलाइज किया। मैं फिर से रिपीट कर दूं कि उस समय मेन स्ट्रीम का कॉन्सेप्ट नहीं था, क्योंकि इन लोगों को अलग मान लिया गया था, इनकी अलग दुनिया थी। और अब स्कूल स्पेशल स्कूल में क्या अपग्रेड वर्जन था? पहले क्या था, जब Awareness इतनी नहीं थी, लोगों को जानकारी नहीं थी डिसेबिलिटीज़ के बारे में, आप जानते हैं कि पहले सेवन डिसेबिलिटीज़ को ही आइडेंटिफाई किया था, उसके बाद R P W D act आया जिसमें हमने U N C R P D की चीज़ों को देखा तो हमने ट्वेंटी वन डिसेबिलिटीज़ उसमें कर दी। लेकिन आप भी जानते हैं इस बात को कि डिसेबिलिटीज़ ट्वेंटी नहीं है, लिमिटेड डिसेबिलिटीज़ नहीं है ट्वेंटी वन, है ना, ट्वेंटी वन डिसेबिलिटीज़ नहीं है, लेकिन लोग, लेकिन जो गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई करी है वो उतनी ही है। तो क्या हुआ, जब आइडेंटिफाइड नहीं थी तो लोग क्या थे कि एक ही क्लास में अपने हर डिसेबिलिटी के बच्चे को, फिजिकल है, मेंटल, आईडी बच्चा है, एमआर बच्चा है, है ना, I D M R जिसको हम एम आर को जिसको हम I D कहते हैं, एच आई बच्चा है, सबको एक साथ पढ़ा दिया। लेकिन स्पेशल स्कूल्स में क्या अपग्रेड वर्जन हुआ कि आपने अलग अलग डिसेबिलिटीज़ के बच्चे को अलग अलग क्लास में आपने बिठा दिया। जैसे कि देखिए ये जो आपको सेकंड पिक्चर दिख रही है उसमें सारे एच आई बच्चे हैं, इनकी अलग क्लास है जिनके सामने मशीनें लगी हुई हैं, है ना, लूप इंडक्शन, जिससे वो बच्चे सुनते हैं चीज़ों को। उसके बाद क्या हुआ, integrated education आया। सेटअप की बात करते हैं तो क्या करते थे इसमें, एक कैंपस है या फिर मान लीजिए एक स्कूल है जिसमें एक क्लास में सारे बच्चे स्पेशल बच्चे हैं और दूसरी जो क्लास है उसमें सारे बच्चे जनरल बच्चे पढ़ रहे हैं। ये इस तरीके का सेटअप हो सकता है एक ही स्कूल में। दूसरी तरीके से मान लीजिए एक ही कैंपस है जिसमें दो बिल्डिंग्स हैं, जिसमें एक बिल्डिंग में सारे स्पेशल बच्चे पढ़ रहे हैं, दूसरे दूसरी जो बिल्डिंग है उसमें सारे जनरल बच्चों की एजुकेशन दी जा रही है। इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट था, integrated education क्या है, जो सेग्रीगेटेड जो एजुकेशन है उसका अपग्रेड वर्जन। कॉन्सेप्ट क्या डेवलप हुआ कि जो जैसे हमने देखा कि स्पेशल बच्चे का भी लेवल अलग अलग होता है, जैसे कोई माइल्ड होता है, कोई मॉडरेट होता है, कोई सीवियर होता है, फिर उसके बाद प्रोफाउंड होता है। तो जो इन लोगों ने देखा कि जो बच्चे माइल्ड लेवल के हैं या फिर जिनको कम दिक्कत है उनको मेन स्ट्रीम में लाया जा सकता है अगर उनके साथ एफर्ट ज़्यादा यूज़ किए जाएँ। Integrated education को लाने का जो कॉन्सेप्ट था वो यही था कि जो बच्चे माइल्ड और मॉडरेट लेवल के हैं, जिनको मेन स्ट्रीम में जनरल बच्चों के साथ पढ़ाया जा सकता है, उनको खींच तान के लाया जा सकता है, तो उन्होंने फिर integrated education को ईजाद किया। तो उसमें क्या था कि बच्चे को अगर सोशल एनवायरनमेंट हम जनरल बच्चों की तरह देंगे तो उनको एक्सपोजर ज़्यादा मिलेगा, तो वो अच्छी लर्निंग करेंगे, ज़्यादा सीख पाएंगे। सेग्रीगेट होने के कंपैरिजन में जब वो इंटीग्रेट करेंगे तो ज़्यादा अच्छी से सीख पाएंगे। Integrated education का सेटअप आप समझ गए। करिकुलम क्या था, जो जनरल बच्चों का करिकुलम था वही उनको दिया जाता था। फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ी कम थी क्योंकि उनको क्या था, एक फिक्स्ड फ्रेम था जिसमें जो माइल्ड और मॉडरेट लेवल के बच्चे थे बहुत कम बच्चों को उसमें इन्वॉल्व किया गया, उनको फिट किया जाता था उस फ्रेम में जो ऑलरेडी फ्रेम डिसाइडेड है, है ना। स्पेशल एजुकेटर प्रोवाइड किए जाते थे। Integrated education में एक जैसा सोशल एनवायरनमेंट देने की कोशिश की गई, जैसे कि मान लीजिए बच्चे जब इस तरीके से पढ़ रहे हैं तो वो लोग कब मिल सकते हैं जनरल बच्चों से, एक तो असेंबली में मिल सकते हैं, लंच टाइम में मिल सकते हैं, और छुट्टी जब होती है बच्चों की तब वो लोग आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो integrated education में थोड़ी सी नेगेटिव, देखिए पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट तो हर आ, कोई भी सेटअप हो, कोई भी पॉलिसी आए, सब में होती हैं। तो इसमें क्या था कि बच्चे खुद को मोटिवेट करने की बजाय डिमोटिवेट फील करने लगे। जब उनको चिढ़ाया जाने लगा, उनको दिखाया जाने लगा कि आप नहीं हो, ऐसे नहीं हो या इस तरीके से जब बिहेव किया गया, तो उसमें पॉजिटिव पॉइंट्स भी थे। एक अच्छी सोच के साथ उसको बढ़ाया गया कि मेन स्ट्रीम में बच्चों को लाया जा सकता है। उसके बाद क्या किया गया उसमें कि integrated education में फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ी कम थी। देखा जाए तो वहाँ पे क्या था कि आपको जो पहले से डिसाइडेड करिकुलम है उसमें फिक्स बच्चे को खींचा जा रहा था एक तरीके से कि आप ये करना ही करना है आपको। हालाँकि उनको एड्स प्रोवाइड किए जाते थे, उनको स्पेशल एजुकेटर प्रोवाइड किए जाते थे, उनको सारी जो फैसिलिटीज़ Special Education सिस्टम में दी जाती थी वो सब उनको दी जाती थी। बट ये था कि उनका करिकुलम जनरल बच्चों के करिकुलम के जैसा था, जिसमें बच्चे को अपने आप को पुश करना था, अपनी लिमिट से ज़्यादा पुश करना था। अच्छा, इसमें एक पॉइंट और था कि अगर बच्चा नहीं सीख पा रहा किसी भी चीज़ को तो बच्चे की डिसेबिलिटी है, बच्चे को डिसेब बच्चा डिसेबल है, ये प्रॉब्लमेटिक है, इस वजह से नहीं सीखा जा रहा। वहीं जब हम इंक्लूसिव सेटअप की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि एक ही क्लास में डिफरेंट डिफरेंट डिसेबिलिटी के बच्चे जनरल बच्चों के साथ में लर्निंग करती हैं। ये inclusive education आया जो कि आज के टाइम पे चलन में बहुत सारी राज्य हैं, बहुत सारी जगह हैं जहाँ पे आज भी ये चीज़ बहुत अच्छे से फॉलो की जाती है। जैसे कि आप साउथ में चले जाओ, आप दिल्ली चले जाओ, चंडीगढ़ चले जाओ, वहाँ पे इंक्लूसिव सेटअप है, है ना। और अगर आप दिल्ली नोएडा की बात करते हैं तो अमर ज्योति inclusive education, वहाँ पे अमर ज्योति करके स्कूल है जो कि inclusive education बच्चों को प्रोवाइड करता है। तो एक ही क्लास में अपनी मतलब जो उनका आईक्यू या एबिलिटी के अकॉर्डिंग एक बच्चे क्लास में पढ़ते हैं, वो लोग अलग अलग डिसेबिलिटी के जनरल बच्चों के साथ में वहाँ पे क्या करते हैं, लर्निंग करते हैं। Inclusive education क्योंकि आप मैंने आपको बताया कि Special Education का अपग्रेड वर्जन क्या है, इंटीग्रेटेड, और उसके बाद inclusive education उसका भी अपडेट वर्जन है। तो जब लोगों को लगा कि शायद इस तरीके से डिस्क्रिमिनेशन integrated education में बच्चों को हो रहा है, तो हम क्या करें कि क्यों ना उनको एक साथ, जब वो एक साथ सीखेंगे तो उनको वो इमोशनली एक दूसरे से अटैच होने की कोशिश करेंगे बच्चे, और ज़्यादा अच्छे से ग्रो करेंगे एक क्लास में जब उनको समान अधिकार के साथ पढ़ाया जाएगा। तो क्या किया गया, जो बहुत गुड और अच्छे पॉइंट्स थे inclusive education वो था अडप्टेशन, मॉडिफिकेशन और एकोमोडेशन। फ्लेक्सिबिलिटी थी उनके करिकुलम में, करिकुलम तो सेम था लेकिन रिलैक्सेशन बहुत दिया गया था बच्चों को, मार्क्स में दिया गया था, टाइम में दिया गया था। जैसे कि मान लीजिए अगर हर घंटे में बच्चे को 20 मिनट का रिलैक्सेशन दिया गया था, जैसे कि जनरल बच्चा एक घंटे में करता है किसी चीज़ को, तो एक घंटे में 20 मिनट बच्चे को, जो बच्चा स्पेशल है या फिर डिसेबल है, उनको 20 मिनट एक्स्ट्रा दी जाने लगी। रिसोर्स रूम थे, रिसोर्स रूम में जैसे कि मान लीजिए कोई बच्चा अगर थोड़ा सा पीछे फील करता है खुद को, उसको चीज़ें नहीं समझ आती हैं, तो उसको अलग से स्पेशल एजुकेटर रिसोर्स रूम में ले जाके उनको वो चीज़ें को कवर अप कराने की कोशिश करता था। फ्लेक्सिबिलिटी बहुत थी, रिलैक्सेशन बहुत था। और इसमें क्या था कि अगर बच्चा, जो integrated education थोड़ा सा अलग था, अगर बच्चा चीज़ें नहीं सीख रहा है तो बच्चे का उसमें कोई भी फॉल्ट नहीं है, ना ही उसकी डिसेबिलिटी का है। टीचर अपनी करिकुलम में प्रॉब्लम, करिकुलम में चीज़ें हो सकती हैं जो नेगेटिव या करिकुलम थोड़ा नहीं अपडेटेड है जिसकी वजह से बच्चा नहीं सीख पा रहा। मतलब बच्चे पे कोई ब्लेम नहीं दिया जाता था। आप अपनी स्ट्रेटजी चेंज करिए, आप बच्चे को पढ़ाने के तरीक़ों को चेंज करिए, बच्चा लर्न कर सकता है चाहे कोई भी उसको डिसेबिलिटी हो। आप अपने इस तरीके से क्या हुआ कि नई नई टेक्निक्स, टीचिंग मेथड्स डेवलप हुए ताकि बच्चे अच्छे से सीख सकें चीज़ों को, और जो टीचर हैं वो भी बहुत इनोवेटिव हो सकें अपने आप में। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि कभी भी एक बच्चे पे या डिसेबल स्पेशल बच्चों की अगर हम बात करते हैं तो कभी भी एक टेक्निक एक से ज़्यादा या दो से ज़्यादा बच्चों पे नहीं फॉलो की जा सकती, सेम डिट्टो, क्योंकि सबकी डिसेबिलिटी का लेवल अलग होता है, सबकी डिसेबिलिटी अपने आप में बहुत यूनिक होती है, आप नहीं उनको एक टेक्निक से पढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से क्या हुआ, बहुत सारी टेक्निक, टीचिंग टेक्निक्स ईजाद की गई। लोग, टीचर्स, जो भी टीचर वर्किंग है वो अपने आप में बहुत यूनिक है, उसके पास अपने द्वारा बनाई गई बहुत सारी टेक्निक्स हैं जिससे वो बच्चों को पढ़ा सकता है। फ्लेक्सिबिलिटी बहुत दी गई, टीचर्स उनको एड्स भी प्रोवाइड किए गए, ऐसा नहीं है inclusive education में बच्चों को एड्स प्रोवाइड किए गए, हर तरीके से उनको जनरल बच्चों के साथ खड़ा रखने की कोशिश की गई। तो inclusive education आज भी, हालांकि बहुत सारे हर्डल भी हैं उसको पास आउट करने के लिए या फिर उसको कवर अप करने के लिए, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें की भी जा रही हैं। अगर आप फॉरेन में जाके देखते हैं तो inclusive education को ही फॉलो किया जा रहा है। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thanks for listening. If you like the video please share. जय हिंद।